तो नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यानी कि आज की ये वीडियो उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है जो बीए के छात्र हैं, जिनका सब्जेक्ट हिंदी है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं B.A HINDI मॉडल क्वेश्चन के बारे में। जिन भी छात्रों का सेशन 2021 और 22 के सेशन में जिन भी छात्रों का एग्जाम है उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप ध्यान से इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे, जो भी मैं क्वेश्चन बताऊंगा और आंसर बताऊंगा उसको ध्यान समझेंगे, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आने वाले एग्जाम में काफ़ी आप लोगों को हेल्प मिलेगी। इसमें से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन पिछले कई सालों में कई बार रिपीटेड हो रिपीट भी हो चुके हैं और इंपॉर्टेंट भी हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं वो होने वाले हैं रीत काल से संबंधित। रीत काल से संबंधित कम से कम सात आठ नौ दस करीब नंबर, इतने नंबर यानी कि करीब करीब दस बारह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ध्यान से समझेंगे, क्योंकि आप सभी को मालूम है पिछले कई सालों से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इस बार भी नई शिक्षा नीति के अनुसार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, जो भी B.A 1st year के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट हिंदी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि जो क्वेश्चन है उसकी ओर हम बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने इंक्लूड किया है, पूरी वीडियो को ध्यान से समझेंगे तब आप लोगों को पूरी जानकारी और सही से समझ में आएगा, ये याद रखिएगा आप लोग। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से राम सतसई के रचयिता कौन है? राम सहाय दास, ठीक है, नागरी दास, पद्माकर आलम। तो जो राम सतसई के जो रचयिता हैं उनका जो नाम है वो नाम है राम सहाय दास। इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, राम सहाय दास। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रीत काल में रचित अधिकांश काव्य किस प्रकार के हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, रट लीजिएगा और नोट डाउन भी कर लीजिएगा। मुक्तक, चंपू, कथा काव्य, प्रबंधक। तो रीत काल में रचित अधिकांश काव्य जिनका प्रकार है वो मुक्तक है, ठीक है, जो अधिकांश हैं वो मुक्तक काव्य हैं, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ए नंबर, ध्यान में रखिएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी थ्री नंबर क्वेश्चन लिखा कि सुजान रचित के रचनाकार कौन है? सूदन भूषण, मतिराम, केशवदास। तो सुजान, ठीक है, सुजान चरित के जो रचनाकार हैं वो हैं सूदन जी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर पे हम टिक करेंगे, याद रखिएगा ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि फोर नंबर क्वेश्चन है कि रसभूषण किसकी कृति है? निजाम खां की, शेख निसार की, याकूब खां की, इनमें से कोई नहीं। तो रसभूषण कृति है, जो रसभूषण कृति है वो याकूब, ठीक है, याकूब खां की है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, सी याकूब खां, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि फाइव नंबर क्वेश्चन है कि राधा सुधा शतक के रचनाकार कौन है? नर हरिदास, घनानंद, श्री हरि जी, श्री श्री हरि जी और डी नंबर है देव। तो राधा सुधा शतक के जो रचनाकार हैं या फिर रचयिता हैं वो है श्री कौन से? श्री हरि जी हैं, ठीक है। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर श्री हरिहर सी श्री हरि जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि सिक्स नंबर क्वेश्चन, रीत काल किस काल के बाद आता? बहुत ही इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, रट लीजिए, एग्जाम में आने के 99% चांसेस हैं। वर्तमान काल, भक्ति काल, आदि काल, इनमें से कोई नहीं। तो रीत काल किस काल के बाद आता है, उस काल का जो नाम है वो है भक्ति काल, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भक्ति काल। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रीतकाल का अंतिम श्रेष्ठ कवि किसे माना जाता है? दोस्तों मैं फिर से कह रहा हूं, ये सभी टॉप लेवल के टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं। अगर आप ध्यान से समझेंगे तो एग्जाम में आपको पास होने से कोई रोक ही नहीं सकता। ऑप्शन एक मिल जाएगा पद्माकर, मतिराम, देव, बिहारी। तो रीतकाल का जो अंतिम सर्वश्रेष्ठ, ठीक है, श्रेष्ठ कवि माना जाता है, उनका जो नाम है वो नाम है पद्माकर। इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर वो हो जाएगा A number, Padmakar. Next question है कि रसिकानंद की रचना किस कवि ने की? कबीरदास ने, तुलसीदास ने, ग्वाल ने, गोप ने। तो रसिकानंद रचना जो है, ठीक है, उसके जो कवि है, ठीक है, वो श्री ग्वाल जी हैं। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, ग्वाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से अष्टयाम किसकी रचना है? बिहारी भूषण, जसवंत सिंह देव, ठीक है। तो ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, देव। अष्टयाम देव जी की रचना है या फिर इनकी कृति है या फिर इसके रचयिता श्री देव जी हैं अष्टयाम कृति के। बहुत तरीके के क्वेश्चन बनते हैं एक ही क्वेश्चन के, तो ध्यान में रखिएगा, जरा सा मिस्टेक मत करिएगा, क्वेश्चन को समझे रहिएगा, इससे आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिवराज भूषण में अलंकारों की कितनी संख्या है? शिवराज भूषण जो हैं उनकी शिवराज जो भूषण जी हैं उनकी जो अलंकार हैं, ठीक है, उनकी जो संख्या है वो कितनी है? 105, 520, 220, 600। तो 10 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, 105 है अलंकारों की संख्या। राइट आंसर ए पे क्लिक करेंगे, 105 रट लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि 11 नंबर, कुंदन को राग फीको लगे झलक अति आंगनी चार गोराई पंक्ति किसकी है? कुंदन को राग फीको लगे झलक अति आंगन चरु गोराई, जो पंक्ति है वो किसकी है, किन्होंने लिखी है या किससे संबंधित है? मतिराम बिहारी देव जय सिंह। तो जो 11 नंबर यानी 11 नंबर क्वेश्चन है उस राइट उसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, मतिराम जी है। इस पंक्ति के रचयिता, रचनाकार या जो पंक्ति है वो मतिराम जी की है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छत, ठीक है, छत प्रकाश किस प्रकार का काव्य है? चरित्र काव्य, प्रहसन काव्य, ठीक है, गीत नाट्य और लास्ट रासो काव्य। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चरित्र काव्य, यानी कि चरित काव्य, ठीक है, चरित, ध्यान रखिएगा, चरित, अष्टछाप चरित काव्य, ठीक है, है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीतकाल के कौन से प्रसिद्ध कवि भारतेंदु के पिता थे? गिरधर दास, केशवदास, गिरधर कबीराय, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गिरधर दास। राइट आंसर पे हम क्लिक करेंगे, ए नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है, ए नंबर, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से श्रृंगार लतिका किसकी रचना है? देव, पद्माकर, भोजराज, द्विजराज। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, चौदह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा द्विज, ठीक है, द्विजदेव, यानी कि डी नंबर पे हम क्लिक करेंगे, ध्यान में रखिएगा। चलिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन अलंकार ग्रंथ नहीं है? भाषा भूषण, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है पद्मामरण, रस रहस्य, वाजी भूषण। तो इन जो ऑप्शन है, इन ऑप्शनों में से निम्नलिखित में से कौन अलंकार ग्रंथ नहीं है, उसका जो नाम है वो है रस रहस्य, सी नंबर, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने श्रृंगार, ठीक है, काल को कितने भागों में बांटा है? ऑप्शन आपको मिली गए हैं एट थ्री फिफ्टीन सेवन, यानी कि आठ तीन पंद्रह सात, ए बी सी डी में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तीन। आचार्य विश्वनाथ प्रसाद जी ने, ठीक है, श्रृंगार काल को जो उन्होंने भागों में बांटा है उसकी जो संख्या है वो तीन है, तीन भागों में डिवाइड किया, विभाजित किया। Right answer B number. Next question है कि नौ सतरंग के रचनाकार कौन है? बेनी प्रवीण, देव, आलम, पृथ्वीराज। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बेनी प्रवीण, यानी कि नौ सतरंग के जो रचनाकार हैं वो बेनी प्रवीण जी हैं। Right answer A. Next question है कि निम्न में से बिहारी जी की भाषा क्या है? ऑप्शन मिल जा रहे हैं हिंदी, ब्रजभाषा, परनिशिष्ट, ठीक है, परिनिशिष्ट और ब्रज अवधि। तो परिनिशिष्ट जो ऑप्शन है इसमें थोड़ा ज़्यादा स्पेस है, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा कि बहुत दूर है, इसलिए ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं इसमें। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, परिनिशिष्ट, ठीक है, सी नंबर, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्नेह सागर का संपादन किसने किया? पद्माकर ने, लाला भगवान दीन ने, जायसी ने, सेनापति ने। तो स्नेह सागर का संपादन किया था, उनका नाम है, यानी उन्नीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लाला भगवान दीन। बी पे क्लिक करेंगे हम, कौन आंसर होगा? बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। लिखा कि निम्न में से देव ने किस नए संचारी भाव की उद्भावना की? ऑप्शन आपको मिल जा रहे हैं छल, विषाद, विवर्त, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा राइट आंसर? छल, यानी कि बीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। निम्न में से देव ने किस नए संचारी भाव की उद्भावना की थी, उसका नाम है छल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि रीत काल को अंधकार काल किसने कहा? बहुत इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, रट लीजिए, रट लीजिए और नोट डाउन भी कर लीजिएगा, ठीक है। त्रिलोचन, बिहारी, बोधा, केशवदास। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर होता है, ट्वेंटी वन क्वेश्चन का राइट आंसर होता है दोस्तों, वो होता है त्रिलोचन। त्रिलोचन जी ने रीत काल को अंधकार काल कहा है, ठीक है। राइट आंसर ए नंबर पे क्लिक करेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छत्र प्रकाश किसकी कृति है? घनानंद की, मतिराम की, देव की, बिहारी की। तो जो छत्र प्रकाश है, ठीक है, वो देव जी की कृति है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे सी नंबर। याद रखिएगा छत्र प्रकाश श्री देव जी की रचना या फिर कृति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रीतकाल को कलाकाल किसने कहा? बिहारी ने, बोधा ने, डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल ने, रसलीन ने। तो रीतकाल को कलाकाल कहा है, ठीक है, उनका जो नाम है वो है श्री डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल जी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर होता है इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा सी नंबर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लिखा कि इनमें रीतकाल कवि कौन नहीं है, यानी इन ऑप्शनों में से जो रीतकाल के कवि हैं वो कौन नहीं है इनमें से? रसखान, बेनी, याकूब खां, दुल्हा। तो यानी चौबीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रीतकाल के जो कवि नहीं है वो रसखान जी हैं, इसलिए राइट आंसर हम क्लिक करेंगे ए पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं कौन सा है। लिखा है कि श्री कृष्ण चरित किसकी रचना है? श्री कृष्ण चरित किसकी रचना है? लाला सॉरी लाल कवि की, सोमनाथ की, श्रीधर की, सुरत मिश्र की। तो इन ऑप्शन में से जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सुरती मिश्र, यानी कि डी नंबर। हम क्लिक करेंगे किस पे? डी पे। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शब्द रसायन किसकी कृति है? घनानंद की, बिहारी की, देव की, इनमें से कोई नहीं। तो जो शब्द रसायन है या र, कृति, रचना या रचनाकार, ऐसे भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा देव।
सी नंबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन की भूषण को कवि भूषण की उपाधि किसने दी? बहुत इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार रिपीटेड ये क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। देव, सोलंकी राजा रुद्र, गोप ग्वाल। भूषण जी को जो भूषण की उपाधि मिली है वो मिली है सोलंकी के द्वारा, यानी कि सोलंकी राजा रुद्र के द्वारा। इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा भूषण को कवि की जो भूषण की उपाधि है वो राजा सोलंकी ने दी थी, right answer B. Next question है कि रीतकालीन काव्य की विशेषता नहीं है, यानी कि इन ऑप्शनों में से जो रीतकाल की काव्य विशेषता है वो कौन सी नहीं है? रीत निरूपता, निरूपण, रीत निरूपण, राष्ट्रीय भावना, चमत्कार प्रदर्शन और लास्ट ऑप्शन है श्रृंगार की प्रमुखता। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे दोस्तों अट्ठाईस नंबर, यानी कि राष्ट्रीय भावना, बी नंबर, ध्यान में रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, 29 नंबर क्वेश्चन कौन सा है? लिखा है कि लक्षण ग्रंथ का अभिप्राय क्या है? प्रहस-, प्रहसन, महाकाव्य, चरित काव्य, काव्यांग निरूपक। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उनतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है, काव्यांग निरूपक, यानी कि डी नंबर। लक्षण ग्रंथ का अभिप्राय है काव्यांग निरूपक, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रसराज कृत किसकी है, या फिर रसराज के रचयिता कौन है, या रसराज, ठीक है, के रचनाकार कौन है, या फिर किसकी रचना है। ऑप्शन मिल जा रहे हैं ठाकुर बिहारी मतराम देव। इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर होता है रसराज की कृति है वो मतीराम जी की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे ऑप्शन नंबर सी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मतीराम, सी नंबर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने रीत काल से संबंधित पूरे टॉप लेवल के क्वेश्चन थर्टी क्वेश्चन इंक्लूड किए थे, जो कि I hope आपको समझ में आए होंगे और आपको अच्छे भी लगे होंगे। तो वीडियो को लाइक करिएगा। आने वाले दिनों में और भी टॉप लेवल के क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करेंगे जो कि रीत काल से संबंधित होंगे। पूरे फिफ्टी एस एस टी क्वेश्चन आने वाले हैं, पूरी फुल सीरीज आएगी जिसमें आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी। इसमें भी बहुत टॉप लेवल के क्वेश्चन थे, आप लोग अच्छे समझेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और भी अगर कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है, किसी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताइए। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, ज्वाइन होइए यार दोस्त। अभी देखिए हमारे चैनल से पूरे पूरे एक, आप सभी को मालूम है कि एक सौ तिहत्तर, एक लाख तिहत्तर हज़ार लोग जुड़ चुके हैं और भी जल्द से जल्द जुड़ेंगे। लेकिन अभी Telegram से चैनल से आप लोग क्यों नहीं जुड़ रहे हैं, जुड़ जाइए, उसमें बहुत सारी अपडेट मिलेंगी। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।